और बड़ी खबर, जहाँ रोजगार के लिए Tamil Nadu गई Bokaro के गोमिया की 30 लड़कियाँ वहाँ फंस गई है। अभिभावकों ने पूर्व विधायक से घर वापसी की गुहार लगाई है। बता दें आपको कि पूर्व विधायक ने कहा कि 8000 रुपए वेतन देकर वहाँ बच्चियों के साथ शोषण किया जा रहा है। Bokaro जिले के तेनुघाट स्थित आईटीआई भवन में दीनदयाल उपाध्याय कौशल मेगा स्किल सेंटर के बैनर तले चल रहे Vinayak foundation research and education society प्रशिक्षण केंद्र में प्रशिक्षण प्राप्त करने के बाद बच्चियों को Tamil Nadu भेजा गया था। बता दें कि 30 लड़कियों के अभिभावक अब अपनी बेटियों के लिए घर वापसी की गुहार पूर्व विधायक से लगा रहे हैं। अभिभावकों ने गोमिया के पूर्व विधायक योगेंद्र प्रसाद से गुहार लगाते हुए कहा है कि वे सभी लोग उग्रवाद प्रभावित गोमिया के गरीब तबके के लोग हैं। परिवार की आर्थिक स्थिति सुधरे इसी चाह में बच्चियाँ जो है वो वहाँ गई थी। तीन महीने प्रशिक्षण प्राप्त करने के बाद प्रशिक्षण केंद्र से ही रोजगार के लिए चयनित लड़कियों को Tamil Nadu भेज दिया गया, लेकिन अब बच्चियों से बात नहीं हो रही है। लड़कियों से मोबाइल छीन लिए गए हैं। वे सब Tamil Nadu में किस हालत में है, इस बात को लेकर सभी अभिभावक चिंतित हैं। बेटियों की घर वापसी को लेकर प्रशिक्षण केंद्र के अधिकारियों से बात की गई, परंतु इस पर अधिकारियों ने अब तक कोई पहल नहीं किया है।
गार्जियनों की शिकायत है जिसमें गांगपुर, ललपनिया, बड़की पुनू, कानीडीह, पुटकाडीह, मड़वाडीह के कई गार्जियन हमसे संपर्क किए, लिखित दिए हैं कि हमारे बच्चों को छः महीना हो गया और हमारे बच्चों को अगर इच्छा जाहिर करती है घर आने के, घर आने नहीं दिया जाता है, उसको फ़ोन नहीं उपलब्ध कराया जाता है, फ़ोन से गार्जियन से बात नहीं करवाया जाता है। कई तरह का कई बच्चियाँ बीमार हैं, उनके बाद भी उसको आने नहीं दिया जा रहा है। इस शिकायत को लेकर हम लोग यहाँ आए और सत्य पाए हैं।
देखिए, मामला था बच्चों की छुट्टी का। गार्जियन का कहना था कि हमारे बच्चों को छुट्टी नहीं मिल रही है, लेकिन इनको ये चीज़ नहीं पता है कि बच्चों की छुट्टी का भी एक प्रोसेस होता है, एक तरीका होता है। जैसे बच्चे यहाँ से गए तो बिना गार्जियन के।